आज का हमारा टॉपिक है calculation of equilibrium constant from Nernst equation. चलिए एक इक्विलिब्रियम रिएक्शन कंसीडर करते हैं हम, Z N plus C U two positive और ये कन्वर्ट होते हैं आपके जेड एन टू पॉजिटिव और प्लस सी। ओके, तो ये रिएक्शन इक्विलिब्रियम में कही जाएगी, कब कही जाएगी? जब टाइम के साथ कॉपर आयन और जिंक आयन इनकी कंसंट्रेशन में कोई भी चेंज ना आ रहा हो। अगर कोई भी चेंज नहीं आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि इनमें जो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र हो रहा था वो अब क्या हो चुका है, बंद हो चुका है। या आप ऐसे कह सकते हो कि जो E M F of cell है वो कितना हो चुका है, जीरो हो चुका है। तो E M F of cell zero क्यों हुआ और ये कौन सी स्टेज है जब E M F of cell कितना हो जाएगा, जीरो। यही हमारी इक्विलिब्रियम की स्टेज है जब ई एम एफ क्या हो जाएगा, जीरो शो करेगा। देखिए जब हम जिंक रड को Z N S O four solution में डिप करते हैं तो जिंक आयन उनकी कंसंट्रेशन क्या होती है, इंक्रीज होती है। और जो रिडक्शन वाला हाफ सेल है उसमें जो कॉपर आयन है उनकी कंसंट्रेशन क्या होती है, डिक्रीज होती है। अकॉर्डिंग टू nernst equation यदि कंसंट्रेशन इंक्रीज होती है तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल भी बढ़ता है, और अगर अगर कंसंट्रेशन डिक्रीज होती है तो इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बढ़ता है। तो देखिए जिंक की अगर कंसंट्रेशन बढ़ रही है तो इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल बढ़ेगा, ठीक है, 0.79 है इसका स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल, लेकिन जब कंसंट्रेशन बढ़ेगी तो ये इंक्रीज करेगा। और जो कॉपर है, कॉपर का स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कितना है, 0.34 वोल्ट। तो यहाँ पर कॉपर की कंसंट्रेशन घट रही है तो ये इसकी वैल्यू क्या होगी, डिक्रीज होगी। तो एक स्टेज ऐसी आ जाएगी जब ये दोनों रिडक्शन पोटेंशियल कैसे हो जाएंगे, बिल्कुल बराबर हो जाएंगे और इलेक्ट्रॉन का फ्लो रुक जाएगा, और इलेक्ट्रॉन के फ्लो रुकते ही E M F of cell क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और ये कौन सी स्टेज होगी आपकी, इक्विलिब्रियम की स्टेज होगी। चलिए आगे करते हैं। यहाँ पर देखिए ग्राफ में दिखाया गया है कि टाइम के साथ जो ऑक्सीडेशन हाफ सेल रिएक्शन है उसका रिडक्शन पोटेंशियल देखिए बढ़ रहा है, और जो रिडक्शन हाफ सेल है उसका जो रिडक्शन पोटेंशियल वो घट रहा है। और एक स्टेज आ जाएगी जब दोनों का रिडक्शन पोटेंशियल कितना हो जाएगा, जीरो इक्वल हो जाएगा, तो उस समय हम कहेंगे कि आपकी रिएक्शन कौन सी स्टेज में है, इक्विलिब्रियम स्टेज में। चलिए अब हम कैलकुलेशन करते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट की। Let us consider आपकी जानी मानी equation Z N plus C U two positive, Z N two positive plus C U. Equilibrium constant कैसे लिखते हो आप? इक्विलिब्रियम कांस्टेंट लिखने के लिए concentration of product upon concentration of reactant. Okay, तो इससे निकल जाता है हमारा इक्विलिब्रियम कांस्टेंट। तो यहाँ पर ये देखिए, प्रोडक्ट में क्या क्या है, कॉपर है और जिंक आयन है, ठीक है, ये ऊपर लिखे जाएँगे ऊपर की साइड, और नीचे की साइड क्या लिखे जाएँगे, जिंक और कॉपर टू पॉजिटिव। लेकिन जिंक, जेड एन और कॉपर these are solids, और सॉलिड की कितनी कंसंट्रेशन लेते हैं, वन। ठीक है, ये हमने लास्ट टाइम हमारे वीडियो में किया भी था और एक्सप्लेन भी करा था मैंने कि सॉलिड की हम कंसंट्रेशन वन क्यों लेते हैं। तो यहाँ से के सी की वैल्यू आ जाएगी, ऊपर ध्यान रखना है ऑक्सीडेशन वाले की कंसंट्रेशन होएगी और नीचे रिडक्शन वाले की। तो इक्विलिब्रियम, जब इक्विलिब्रियम आएगा तो E M F of cell कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। ये मैंने अभी पहले आप थोड़ी देर पहले आपको बताया था। According to nernst equation, E cell is equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N. N है आपके number of electrons involved during the reaction. Log of Z N two positive, ऊपर किसकी कंसंट्रेशन लिखते हैं, जिसकी क्या हो रही हो, ऑक्सीडेशन, और नीचे किसकी कंसंट्रेशन लिखते हैं, जिसकी क्या हो रही हो, रिडक्शन। ठीक है, तो यहाँ से Z N two positive upon concentration of C U two positive की वैल्यू कितनी पुट कर दो, के सी। तो यहाँ पर के सी आ जाएगा, तो ये हो जाएगा जीरो, ई सेल जीरो हो गया, is equal to E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log of K C. और ये फाइनल इक्वेशन है आपकी। इस इक्वेशन का यूज़ करके आप इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को कैलकुलेट कर सकते हो। अब बात आती है सिग्निफिकेंस क्या है इसका, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट का, के सी का क्या सिग्निफिकेंस है। के सी हमें केवल एक ही बात बताती है कि रिएक्शन आपकी कितनी कंप्लीट हुई है, रिएक्शन कंप्लीशन। अगर के सी की वैल्यू ज़्यादा है, ठीक है, तो इसका मतलब रिएक्शन ऑलमोस्ट क्या हो चुकी है, कंप्लीट हो चुकी है।
और अगर के सी की वैल्यू बहुत कम है तो इसका अंदर रिएक्शन अभी कंप्लीट नहीं हुई है। चलिए एक न्यूमेरिकल करते हैं इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे। ये आपका न्यूमेरिकल है कि आपको कैलकुलेट करना है equilibrium constant C U plus two A G positive electrochemical cell reaction दे रखी है आपको। जो सिल्वर है उसका रिडक्शन पोटेंशियल दे रखा है ज़ीरो पॉइंट एट्टी वोल्ट और कॉपर का भी रिडक्शन पोटेंशियल कितना दे रखा है ज़ीरो पॉइंट चौंतीस वोल्ट। ठीक है, तो यहाँ पर आपको ये बात तो पता ही चल रही है, कॉपर की तो ऑक्सीडेशन हो रही है, ठीक है, रिएक्शन से पता कर सकते हो आप, और सिल्वर की क्या हो रही है, रिडक्शन हो रही है। चलिए फॉर्मूला लगाइए, E naught cell is equal to zero point zero five nine one upon N log of K C. तो E naught cell, E naught cell क्या होता है आपका, ई कैथोड और माइनस ई एनोड, यही होता है ना। Cell is equal to E cathode और माइनस ई एनोड। तो कैथोड कौन सा आपका, जिस पर रिडक्शन हो रही है, रिडक्शन किसकी हो रही है, सिल्वर की। तो सिल्वर का रिडक्शन पोटेंशियल कितना है, जीरो पॉइंट अस्सी माइनस कॉपर पे ऑक्सीडेशन हो रही है, ठीक है, ये देखिए C U, C U two positive state में जा रहा है तो ऑक्सीडेशन हो रही है, तो जीरो पॉइंट चौंतीस वोल्ट, इन दोनों को घटा दो तो ये तो आ जाएगा आपका E naught cell is equal to zero point zero five nine one upon two, two these are number of electrons involved during electrochemical reaction. तो इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शंस क्या बनेंगे इसमें देखो, जो सी you to positive है, देखो टू इलेक्ट्रॉन्स गेन करके किसमें कन्वर्ट हो रहा है, सी यू में, ठीक है। तो यहाँ पर एन की वैल्यू कितनी होगी, टू ही होगी, ठीक है। तो आप यहाँ से कैलकुलेट करो, लोग के सी किसके बराबर आ जाएगा, zero point zero four six into two upon zero point zero five nine one, और यहाँ से फिर के सी की वैल्यू कैसे निकलेगी, जो भी यहाँ पर हमारी कैलकुलेशन हुई है हमें उसका क्या लेना पड़ेगा, एंटी लॉग। एंटी लॉग लोगे तो आपका रिजल्ट आ जाएगा। ओके, तो यहाँ पर ऑक्सीडेशन तो हो रही है कॉपर की, ठीक है, तो क्या रिएक्शन बनेगी, सी यू से सी you to positive और प्लस टू इलेक्ट्रॉन, और सिल्वर की क्या हो रही है, रिडक्शन। रिएक्शन क्या बनेगी, ए जी पॉजिटिव प्लस इलेक्ट्रॉन, तो ये क्या बना आपका ए जी। अगर आपको ओवरऑल रिएक्शन लिखनी है तो क्या कर, क्या होता है उसमें, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन क्या होने चाहिए, कैंसिल होने चाहिए ऑक्सीडेशन वाले और रिडक्शन वाले। तो रिडक्शन वाले में तो एक ही इलेक्ट्रॉन है, ऑक्सीडेशन वाले में कितने, दो इलेक्ट्रॉन है, तो नीचे वाली इक्वेशन कितने से मल्टीप्लाई होएगी, दो से। इन दोनों को ऐड कर दीजिए, ठीक है, तो ये आ जाएगी आपकी ओवरऑल इलेक्ट्रोकेमिकल सेल रिएक्शन, और यहाँ से फिर आप कैलकुलेट कर सकते हो के सी।